Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप Paytm mall application से shopping kaise kar सकते हैं, Paytm mall application से आप कोई भी order kaise kar सकते हैं। जैसे आप और एप्लीकेशन से करते हैं, जैसे अमेज़न, फ्लिपकार्ट हो गई, वहाँ से आप shopping करते हैं, उसी तरीके से आप Paytm mall application से भी shopping कर सकते हैं। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम Paytm mall application से ही shopping क्या करें, यहाँ पे कुछ क्या खास बात है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, दो रीज़न मैं आपको बताऊँगा। पहला रीज़न तो ये है कि कभी-कभी क्या होता है कि कुछ प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो अमेज़न और फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल नहीं होते, तो वो आपको यहाँ पे Paytm mall application के अंदर आसानी से मिल जाते हैं। और जो इसका दूसरा रीज़न है वो सबसे ही अच्छा रीज़न है, मतलब आपको यहाँ पे काफ़ी सारे डिस्काउंट देखने को मिलते हैं आपके प्रोडक्ट्स के ऊपर, क्योंकि Paytm mall application के बारे में ज़्यादा लोग नहीं जानते तो ज़्यादा लोग यहाँ से shopping नहीं करते, तो इसकी जो सेल है वो कम होती है। लेकिन यहाँ पे आपको अच्छे अच्छे डिस्काउंट दिए जाते हैं आपके प्रोडक्ट्स के ऊपर, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा है कि आप कम बजट में एक अच्छी shopping कर सकते हैं यहाँ से। और ये बिल्कुल पूरी तरह जेन्युइन है Paytm mall की जो एप्लीकेशन है। तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है लास्ट तक, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा कि आप किस तरीके से इस एप्लीकेशन से order कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी लास्ट वीडियो पे जिसका सबसे पहला कमेंट था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, तो प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट कीजिए। और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें और इन्हें पूरा पूरा सपोर्ट करें। अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे Paytm mall की जो एप्लीकेशन है उससे shopping करने के लिए आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। उसके बाद हम इस Paytm mall की जो एप्लीकेशन है इसको ओपन करेंगे। तो मैं इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको अपने इसमें लॉगिन कर लेना है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहां से जाके सीख सकते हैं कि इसमें अकाउंट कैसे बनाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे shopping करने के लिए आप देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे ऊपर लिया गया आपके होम पेज पे ही explore gift card by category, fashion, grocery, jewellery, electronic, travel, holiday, OTT recharge, food and drinks, beauty and health. तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज यहाँ पे दिख जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आप टॉप ब्रांड्स यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको किस ब्रांड का क्या प्रोडक्ट चाहिए, ठीक है, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप डिस्काउंट देख सकते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट कैशबैक है यहाँ पे फैशन गिफ्ट कार्ड्स में, ठीक है। यहाँ पे इस पर थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का कैशबैक है, यहाँ पे इलेवन परसेंट का कैशबैक है। ये टॉप ब्रांड्स इन ग्रोसरीज़ में है। ग्रोसरीज़ में अगर आपको कुछ चाहिए तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसमें फार्म फार्मेसी है अपोलो की, ठीक है। यहाँ पे आपको टेन परसेंट कैशबैक मिल जाता है इस तरीके से। और अगर आप कुछ भी चाहें यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, जैसे मैं फैशन पहली कैटेगरी ले लूँ तो यहाँ पे आप शॉप बाय कैटेगरी यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्लोथिंग से रिलेटेड चाहिए, फुटवेयर्स चाहिए, एक्सेसरी चाहिए। और इससे पहले एक चीज़ और बता देता हूँ, बैक आ जाते हैं यहाँ पे एक्सप्लोर ऑल कैटेगरी, तो इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे जितनी भी कैटेगरी हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग shopping कर सकते हैं इसमें। अब मैं इसमें जैसे मैं फैशन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे शॉप बाय कैटेगरी में जैसे मुझे क्लोथिंग चाहिए तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर दूँगा और यहाँ पे ऊपर मैं कुछ भी सर्च कर सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे टी शर्ट सर्च कर लेता हूँ इसमें, ठीक है, टी शर्ट सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपके सामने सारी टी शर्ट्स वगैरह खुल गई हैं। यहाँ पे boys T shirt, girls tops, इस पर सेलेक्ट करेंगे हम, बॉयज़ टी शर्ट चाहिए हमें, ठीक है, तो हम इस पर सिलेक्ट रहने देंगे। उसके बाद आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं आपको कौन सी टी शर्ट चाहिए, ठीक है, वो आप यहाँ से यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। उसके बाद जैसे मैं ये वाली सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे बाय now का ऑप्शन आ रहा है नीचे, ठीक है, ये वाली है टू नाइन नाइन की है, फिर फोर्टी परसेंट ऑफ है इस पर, ठीक है। यहाँ पे साइज़ आ गया इसका, यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं इसकी रेटिंग वगैरह जो भी आप चाहें। ये मैं बस आपको सिखाने के लिए इससे कैसे shopping करनी है वो बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आपको काफ़ी सारे चाहिए तो इसमें आपको add to cart, add to cart करते जाना है और बाय now पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अभी यहाँ पे हमारी लोकेशन पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं आपको सिखा देता हूँ। बाय now पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फुल नेम डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, पिन कोड डालना है, अपना अपना हाउस एड्रेस जो है आपका वो यहाँ पे डालना है, आपकी लोकेलिटी एरिया कौन सा है आपका वो यहाँ पे डालना है, वो आपके एड्रेस में ही होता है। हाफ एड्रेस यहाँ पे, हाफ यहाँ पे डाल देना। और उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे नियर बाय शॉप कोई लैंडमार्क डाल देना है, कोई स्कूल है, कोई गली है, वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे एड्रेस टाइप है, यहाँ पे होम, ऑफिस, अदर, आप ऑफिस में मंगाना चाहते हैं, घर पे मंगाना चाहते हैं, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें और इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट एड्रेस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और आगे जाके आप पेमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप ऑनलाइन करना चाहते हैं या कैश देना चाहते हैं। वो सब इसको करने के बाद आपके सामने अगली स्क्रीन पे आ जाएगा और वहाँ से आप जैसे और शॉपिंग साइट से ऑनलाइन shopping करते हैं, सेम वही प्रोसेस है इसमें भी, ठीक है। तो ये मैं आपको ऑलरेडी पता होगा, ठीक है, इसमें कोई आपको दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से आप Paytm mall एप्लीकेशन से shopping कर सकते हैं, कोई भी सामान order कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आप ये सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से Paytm mall application के अंदर shopping कर सकते हैं, उससे order कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.